दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हम मंत्रिमंडल पर बात करेंगे। कल आपसे बात नहीं हो पाई थी बुधवार को। इस मंत्रिमंडल की पॉलिटिक्स क्या है, क्या ये इंक्लूजन है, क्या ये समावेश किया गया है लोगों का, क्या ये रिप्रेजेंटेशन है, क्या ये चुनावी फेरबदल है, क्या ये मंत्रिमंडल को वाकई स्ट्रेंथन करने के लिए किया गया है, क्या कैबिनेट में कुछ लोग काम ठीक से नहीं कर रहे थे और नए लोगों को इसलिए शामिल किया गया है। मैं इस तरह के अंदाजों को, इस तरह के आकलन को सिरे से खारिज करता हूं, क्योंकि मैं बीते दो तीन दशक से देख रहा हूं, ढाई तीन दशक से कह सकता हूं, बल्कि ढाई दशक तो एक्यूरेट ज्यादा होगा, कि आर्थिक सुधारों के बाद हमारे देश में जब उदारीकरण की चर्चा आई और आर्थिक सुधार तेज हो गए, उसके बाद धीरे धीरे देखा गया कि कैबिनेट नाम की संस्था वो धीरे धीरे सिकुड़ती गई, सिमटती गई, और उसका जगह कौन ले लिया? उसकी जगह लेता गया PMO, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस। इसी तरह से जो ताकतवर चीफ मिनिस्टर्स हैं उनके यहां भी सीएमओ बन गए और सीएमओ बहुत स्ट्रांग हो गया। कई स्टेट्स में आप जाकर देख लीजिए, सीएमओ ही सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात है। एक जमाना था कि सरकार में जो मुख्यमंत्री होते थे राज्य में, या कई बार केंद्र में प्रधानमंत्री या दूसरा कोई कैबिनेट मंत्री जिसकी, जिसके पोर्टफोलियो या जिसके मंत्रालय का कोई प्रस्ताव आ रहा है, मंत्रिमंडल मेजॉरिटी से उसको खारिज कर दिया करता था। ऐसा कई बार हुआ है। लेकिन आज की स्थिति में किसी PMO के आगे किसी कैबिनेट की स्थिति नहीं है कि वो मूल प्रस्ताव जो PMO की तरफ से आ रहा है उसको रिव्यू कर दे या उसको खारिज कर दे। दोस्तों, एक पुरानी बात बताऊं, manmohan singh जी की कैबिनेट, उस समय तो नरेंद्र modi जी की सरकार भी नहीं थी, मनमोहन जी की सरकार थी जो अपेक्षाकृत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट या सो कॉल्ड लिबरल कही जा सकती है। उसके एक बड़े कैबिनेट मंत्री ने एक फैसले के बारे में जब मैंने उनसे पूछा, उन दिनों मैं एक अखबार से जुड़ा था और डे टू डे मैं कवर करता था जर्नलिस्ट, मैं एक रिपोर्टर के तौर पे, मैंने उनसे पूछा कि आप जिस बात को भाषणों में कहते हैं उसके ठीक उलट आपके मंत्रालय ने फैसला किया है, ये क्या मतलब है? तो उन्होंने कहा कि अगर न छापिए तो हम सच बता दें। हमने कहा बोलिए। उन्होंने कहा कि PMO का आदेश थे, तीन बार PMO के आदेश को मैंने रद्द कराया था, लेकिन चौथी बार मैं नहीं करा सकता था, इसलिए ये मानना पड़ा।
इसका क्या मतलब है कि एक ताकतवर कैबिनेट मंत्री manmohan singh की सरकार का भी PMO के आदेश को लंबे समय तक नहीं टाल सकता था। तो आज नरेंद्र मोदी जी की सरकार की जो का जो PMO है, उसके किसी डिक्टेट को, क्या उसके किसी प्रस्ताव को, उसके किसी सुझाव को, उसकी किसी सिफारिश को कैबिनेट मंत्रियों की क्या स्थिति है जो उसको चैलेंज करें या उसको रिव्यू की बात कहें। इसलिए मैं इतना विस्तार से ये बात कही कि दोस्तों, आज सरकार कोई मंत्री नहीं चलाता, आज सरकार PMO चलाती है। ऐसे में यह कहना कि Harsh Vardhan साहब ने कोविड 19 के दौरान स्वास्थ्य मंत्री के तौर पे अच्छा काम नहीं किया, इसलिए उनकी छुट्टी हो गई, ये एक निरर्थक टिप्पणी है। और मैं देख रहा हूं कि अंग्रेजी, हिंदी, तमाम अखबारों, टेलीविजन चैनल तो माई गॉड, उनकी तो बात ही छोड़िए, वो तो क्या करते हैं जर्नलिज्म के नाम पर वो जाने, लेकिन सभी कहे जा रहे हैं कि Harsh Vardhan जी ने ये किया था इसलिए उनकी छुट्टी हो गई। अरे भाई, Harsh Vardhan को हटाना था क्योंकि दिल्ली से एक और मंत्री को लाना था, कितने दिल्ली से मंत्री रखते, इसलिए उन्होंने उनकी छुट्टी कर दी, खत्म बात। तो हमारा ये कहना है कि ये दरअसल नेतृत्व की पसंद और नापसंद का प्रश्न है। रेल मंत्री के रूप में एक से एक बड़े नेता इस सरकार में हैं जो उसको संभाल सकते थे। नितिन गडकरी को ट्रांसपोर्ट और परिवहन का बहुत जबरदस्त एक्सपर्ट माना जाता है, वो भूतल परिवहन देख ही रहे हैं, लेकिन उनके हाथ से तो इस बार एमएसएमई भी निकल गया, यानी छोटी मझोली जो यूनिट्स हैं, जो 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 इंडस्ट्रियल यूनिट उपक्रम जो हैं छोटे मझोले, वो भी पोर्टफोलियो उनके हाथ से निकल गया। लेकिन ये मिला किसको? ये मिला है एक बिल्कुल युवा या या नौजवान कहा जा सकता है, बिल्कुल अपेक्षाकृत मंत्रिमंडल के हिसाब से नौजवान ही कहेंगे, अश्विनी वैष्णव को, एक्स आईएएस हैं, पुराने आईएएस हैं, और ये आईआईटीएन हैं, उड़ीसा कैडर से है, और संभवतः ये राजस्थान के रहने वाले हैं, वहाँ से इनकी पैदाइश है। और इनको रेल के अलावा आईटी मिला है, इंडस्ट्री मिला है, संचार, यानी Ravi Shankar Prasad की मिनिस्ट्री भी मिल गई और पीयूष गोयल का भी आधा मंत्रालय इनको मिल गया, यानी रेल। तो इतना बड़ा पोर्टफोलियो, इतना बड़ा मंत्रालय एक ऐसे व्यक्ति को मिल गया जिसने जनता के बीच कभी काम ही न किया हो। वो राज्यसभा के मेंबर हैं, संभवतः उड़ीसा से, यस उड़ीसा से। और इनकी विशेषता यह है कि अश्विनी वैष्णव PMO में एक बार काम कर चुके हैं, इस PMO में नहीं, इसके पहले, लेकिन बीजेपी सरकार में ही। और मेरी जो जानकारी है कि अश्विनी वैष्णव एक टेक्नोक्रेट के तौर पे, एक ब्यूरोक्रेट के तौर पे एक खास सोच के व्यक्ति हैं और वो सोच मौजूदा सरकार के जो टॉप लोग हैं उनको पसंद है, इसलिए उनको रेल मंत्रालय, संचार और उसमें रखा गया। इसमें जो लोग Ravi Shankar Prasad और Harsh Vardhan की छुट्टी होने से बड़े खुश हैं, दरअसल वो इस बारे में बिल्कुल नासमझी दिखा रहे हैं कि किसी उनकी विफलता के कारण, उनकी कमजोरी के कारण या उनके काम न कर करने के कारण ये उनकी छुट्टी हुई है। अगर Ravi Shankar Prasad ने ट्विटर पर या सोशल मीडिया किसी प्लेटफॉर्म पर कोई बात कही हो, कही है जो बहुत कंट्रोवर्शियल थी, जिसको अमेरिका से लेकर और दुनिया भर में बहुत जिसकी आलोचना हुई, वो बातें दरअसल इस सरकार का जो कलेक्टिव विजडम है उसके तहत आई होंगी। मैं एक जर्नलिस्ट के तौर पे मान नहीं सकता कि कोई कैबिनेट मंत्री की यह स्थिति हो सकती है कि वो अपनी तरफ से ऐसी ऐसी बातें कह दे जिसके इंप्लीकेशन इंटरनेशनल हो जाएं। ऐसा नहीं होता। और खासकर सीनियर मिनिस्टर, ये Ravi Shankar Prasad उन मंत्रियों में नहीं है जिनकी आप समझ पर सवाल उठा सकते हैं या जिनके पढ़े लिखे, यानी पढ़ाई लिखाई और तमाम चीज़ों की बात आप कर सकते हैं। वो एक पढ़े लिखे आदमी हैं, उनकी विचारधारा जो भी हो, उनकी राजनीति जो भी हो, एक सीजन्ड आदमी है, बहुत कठोर ढंग से कई बार बोलते हैं, वो अलग बात है। लेकिन वो जो इस तरह के ट्विटर पर जो एक स्टैंड लिया उन्होंने, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लिया, और बहुत सारे जो, अब प्रकाश जावड़ेकर वो तो आरएसएस के बहुत ही खास आदमी हैं, स्वयं Ravi Shankar Prasad एबीवीपी के आदिकाल से, मतलब आप छात्र जीवन से ही, शुरू से ही वो एबीवीपी आरएसएस से जुड़े हैं, उनका पूरा खानदान जुड़ा रहा है। तो कोई आइडियोलॉजिकल पॉलिटिकल मामला नहीं है इसमें। इसमें शुद्ध रूप से यह है कि कुछ लोग जो जरूरी हैं उनको रखा गया, कुछ लोगों को बाहर किया गया। इसमें कोई क्वालिफाई क्वालिफिकेशन की बात नहीं है, कोई योग्यता की बात नहीं है कि इंप्रेशन देने की बात है। इंप्रेशन देने की बात यह है कि हम देखिए नए लोगों को ला रहे हैं। क्यों ला रहे हैं? क्योंकि पूरी सरकार की छवि खराब हुई है। दरअसल ये केंद्र में जो मौजूदा सरकार है, जिसको आप modi सरकार कहते हैं, उसकी अपनी छवि खराब हुई है। कोविड 19 की ऐसी विफलता, कोविड 19 को काउंटर करने में जो उसकी विफलता है, वो क्या आप समझते हैं? Harsh Vardhan की विफलता है, किसी सेक्रेटरी की विफलता है, किसी डिप्टी सेक्रेटरी की विफलता है, ये पूरी की पूरी सरकार की विफलता है। क्यों? क्योंकि सरकार ने जिस तरह से समझा, जिस तरह से उसको लिया, ये आरएसएस, बीजेपी और केंद्र सरकार सबकी विफलता कहेंगे, क्योंकि सभी जानते हैं कि आरएसएस इस सरकार को रिमोट से चलाता है, आइडियोलॉजिकल पोजीशन उसकी होती है, सारी पोजीशनिंग। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो कैबिनेट एक्सपेंशन की पॉलिटिक्स है, दरअसल modi सरकार ने अपनी चौतरफा विफलताओं को से लोगों का ध्यान हटाने के लिए ये इतना बड़ा फेरबदल किया है कि लोग भूल जाएं थोड़ी देर के लिए कि अब सब ठीक हो जाएगा, अब कुछ गड़बड़ नहीं होगा, जो गड़बड़ियां थी उनको ठीक कर लिया गया है। ऐसा जनता को कम से कम एक नया डिस्कोर्स, नया आख्यान देने के लिए ये सब किया जाता है और मौजूदा सरकार इसकी एक्सपर्ट है। क्या क्या कहा गया था? कोविड नाइन्टीन जब आया था, बत्ती बुझाया गया, बत्ती जलाया गया, थाली बजाया गया, क्या क्या नहीं किया गया। कहा गया था कि चौदह दिन में, पंद्रह दिन में, अठारह दिन में, इक्कीस दिन में, पता नहीं कितने कितने दिन में कहा गया था। और दूसरी बात जो बहुत महत्वपूर्ण है, पॉलिटिक्स ऑफ जो ये जो जो कैबिनेट एक्सपेंशन है, इसमें जो बार बार ये कहा गया है कि हम जातियों का रिप्रेजेंटेशन बढ़ा है और हम ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे लोगों को ला रहे हैं जिससे कि उत्तर प्रदेश के चुनाव को जीता जा सके। ठीक है, उत्तर प्रदेश के चुनाव को जीतना है, लेकिन संतोष गंगवार का ड्रॉप किया जाना, संतोष गंगवार भारतीय जनता पार्टी के उन नेताओं में हैं जिनकी छवि आमतौर पे उत्तर प्रदेश के उस इलाके में जहां के वो रहने वाले हैं बरेली, वो एक कुल मिलाकर एक ऐसे नेता की है जो आरएसएस बीजेपी में अपने ढंग का निराला है, जो सबका काम करता है, जो सड़क पे चला जाता है, जो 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 मोटरसाइकिल से भी घूम सकता है अपने पूरे एरिया में, वो शानो शौकत नहीं दिखाते। उनकी परफॉर्मेंस को ख़राब कह के उनको ड्रॉप करने की बात जो अखबारों में आई है, टेलीविज़न में कही जा रही है, इससे ज़्यादा अनर्गल और कुछ नहीं हो सकता है। जिन लोगों को प्रमोट किया गया है, क्या उनकी परफॉर्मेंस बहुत महान है? जिस तरह के लोगों को प्रमोट किया गया है, चाहे वो कोई हो, आप एक एक नाम ले लीजिए, anurag thakur साहब, इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर, कैबिनेट, इनको भारत के इलेक्शन आयोग, चुनाव आयोग ने, वो चुनाव आयोग जो सरकार से दबा रहता है हमेशा, उसे भी इनको बैन करना पड़ा था। क्यों बैन करना पड़ा था उस कहानी में मैं नहीं आऊंगा, बहुत लंबा किस्सा हो जाएगा। उन्होंने क्या-क्या माइक पर कहा था, अब वो भारत के सूचना प्रसारण मंत्री हैं, तो संतोष गंगवार ड्रॉप हो जाते हैं और anurag thakur टॉप बन जाते हैं, बहुत बड़े मंत्री बन जाते हैं। ये कोई, ये, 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 ये कौन सी, इसकी, इसकी क्या व्याख्या आप करेंगे? धर्मेंद्र प्रधान शिक्षा मंत्रालय, चलो निशंक जी गए ठीक है, लेकिन धर्मेंद्र प्रधान जी आए, अब इनको भी देखना है, ये पहले पेट्रोलियम मिनिस्टर थे, स्वास्थ्य मंत्रालय के साथ केमिकल फर्टिलाइजर भी जुड़ गया, हमने बहुत दिन बाद सुना है, पता नहीं कभी पहले था या नहीं, मुझे नहीं याद है, लेकिन केमिकल फर्टिलाइजर के साथ हेल्थ को जोड़कर और मनसुख मंडाविया को देना, मंडाविया साहब को देना, ये मुझे समझ में नहीं आया। ठीक है, मंडाविया साहब को आपने दिया, लेकिन ये क्लब करना, क्या इसके बाद भी कि कोविड 19 से परफॉर्मेंस के मामले में दुनिया में वर्स्ट परफॉर्मेंस ब्राजील और इंडिया की मानी जा रही है, इसके बाद भी हेल्थ को एक सेपरेट मिनिस्ट्री के तौर पे न देखना, क्या इस कैबिनेट एक्सपेंशन की और इसके पीछे की जो पूरी पॉलिटिक्स है उसका बहुत एक दयनीय चेहरा नहीं नजर आता है, एक बहुत ही विचित्र किस्म का नजरिया नहीं नजर आता है कि आपने केमिकल फर्टिलाइजर को भी जोड़ दिया।
हरदीप सिंह साहब again you know I mean Ashwini Vaishnaw साहब की तरह एक ब्यूरोक्रेट, पुराने ब्यूरोक्रेट, इनको पे, पेट्रोलियम भी मिल गया, हाउसिंग भी मिल गया, अर्बन डेवलप अर्बन डेवलपमेंट। अब जानते हैं कि सेंट्रल विस्टा में सबसे अधिक बोलने वाले व्यक्ति यही थे और ज़ाहिर है उनका मंत्रालय, तो उनको उनको पुरस्कृत किया गया है। Kiren Rijiju कानून मंत्री हो गए, खेल मंत्री से कानून मंत्री। इसी तरह से और भी बहुत सारे जो फेरबदल हुए हैं उसमें आप देखेंगे कि जो कुछ नए चेहरे आए हैं, सर्बानंद सोनोवाल, नारायण राणे, नारायण राणे अब तो बिल्कुल धुल गए हैं, बिल्कुल शानदार, स्वच्छ, पवित्र। और भूपेंद्र यादव, भूपेंद्र यादव जनरल सेक्रेटरी थे, उनको श्रम मंत्रालय, श्रम श्रमिकों की क्या स्थिति भारत में है, श्रम की क्या स्थिति है, उनको वो वो मंत्रालय दे दिया गया है। और अपने jyotiraditya scindia जी कांग्रेस के राजकुमार थे, अब एक जमाने में राहुल गांधी के सबसे प्रिय लोगों में से थे, उनको बहुत दिनों से इंतजार था कि मंत्री बने, तो इस बार मंत्री बना दिया गया, लेकिन वो नागरिक उड्डयन मंत्रालय बन उनको दिया गया है। अब उनको एयर इंडिया जल्दी से जल्दी कैसे समेटा जाए इसका प्रबंध करना है। तो कुल मिलाकर जो स्थितियाँ हैं उसमें इस कैबिनेट में जो लोग भी हैं उनकी इंडिविजुअल परफॉर्मेंस या योग्यता की बात करना कि इस आधार पर अमुक व्यक्ति बनाया गया या अमुक आदमी इस आधार पर हटाया गया, ये बेमतलब है। ये दरअसल PMO का सारा का सारा चीज मैंडेट होता है, उसके अपने डायरेक्टिव्स होते हैं काम करने के। आप स्वयं अगर अगर आपको बताएँ, अगर जर्नलिस्ट आपको नहीं बताता टेलीविजन का, तो आपके साथ अन्याय है, क्योंकि भारत की मौजूदा सरकार इतनी सेंट्रलाइज्ड है कि वो इस तरह की एक कैबिनेट के बारे में जो फैसले एक कलेक्टिव विजडम से लिए जाते हैं वो कब की उसकी छुट्टी हो चुकी है। और ये केवल आज की कहानी नहीं है, बीजेपी सरकार या modi सरकार की कहानी नहीं है, ये मनमोहन सरकार में भी देखा गया था, उसके पहले भी देखा गया था। तो ये एक बात मैं कहना चाहता था। दूसरी जो बिल्कुल अंतिम बात, एक मिनिस्ट्री नहीं बनी है, उसका नाम है मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन। कोऑपरेशन, तो चलो हम इसको हिंदी कर देते हैं, सहकारिता या सहकार। एक सरकार, एक पार्टी, एक वैचारिकी जो देश में इतने टकराव, इतने टकराव के साथ शासन और संस्कृति सत्ता की संभाल रही है, वो सहकार करेगी, वो कोऑपरेशन करेगी, कैसे करेगी? लेकिन अभी हमने देखा सरकारी एक नोटिफिकेशन बताया गया है कि इस सहकारिता के मामलों में एक, एक कलेक्टिव ढंग से कुछ करना चाहती है, ये मंत्रालय करना चाहता है। कोई डिटेल नोट अभी शायद नहीं आया है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो सेवेंथ शेड्यूल जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, और उसके जो एंट्री नंबर 32 है, उसके तहत जो चेंजेस किए गए थे, तो क्या हम मानकर चलें कि सहकारिता पर केंद्रीय शिकंजा कसेगा? जैसे हमने देखा कि पिछले दिनों एनजीओ जो आरएसएस बीजेपी के दायरे के बाहर थे, उनको कैसे उनको डिमोरलाइज किया गया, उनको काम न करने देने की पूरी की पूरी एक परिपाटी तैयार की गई। क्या उसी तरह से भारत के दूसरे राज्यों में जो सहकारिता आंदोलन है, क्योंकि सहकारिता राज्य का विषय है, तो क्या ये कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि संयोग ऐसा है कि ये गृह मंत्रालय के साथ अटैच किया गया है, यानी गृह मंत्री को ये कार्यभार दिया गया है जो देश के दूसरे सबसे ताकतवर नेता हैं, तो ये सहकारिता का एक अलग या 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 कोऑपरेशन का एक अलग मंत्रालय, ये बड़ा दिलचस्प है और देखना होगा, इस पर नज़र रखनी होगी कि इसका क्या मतलब निकलता है। मुझे लगता है कि ये राज्यों को, खासकर हमारी फेडरल डेमोक्रेसी को और कमज़ोर करने का एक नया प्रकल्प है, एक नया प्रोजेक्ट है। तो ये कुछ बातें दोस्तों मैं आपसे करना चाहता था। बातें तो बहुत हैं, लेकिन वक्त कम होता है हमारे साथ, तो आज बस इतना ही। भविष्य में हम और सब बातें करते रहेंगे, लेकिन चलते चलते एक बात जरूर मैं कहूँगा कि उत्तर प्रदेश के चुनाव के लिए की जो बात है, उत्तर प्रदेश में जाकर आप देख आइए, ब्लॉक प्रमुख के लिए आज नामांकन भरे जा रहे हैं, पंचायती चुनाव हुआ है। जिस तरह का चुनाव हो रहा है उत्तर प्रदेश में, माफ़ कीजिएगा, विधानसभा चुनाव भी अगर उसी तरह का होगा तो किसी तरह के काम करने की ज़रूरत नहीं होगी पार्टी को, वैसे ही पार्टी चुनाव जीत जाएगी। बहुत सारे लोग तो निर्विरोध चुनाव जीत जाएंगे। ये लैटिन अमेरिका में एक दौर में जो हाल था, या बहुत सारे अफ्रीकन कंट्रीज में भी हम देखते हैं, हालात वैसे ही अपने देश के बनते जा रहे हैं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।